Good evening all of you guys, welcome to MakeIAS। मेरा नाम है अमित कपूर और हम लोग IPF की चर्चा कर रहे हैं। IPF मतलब IMPORTANT PRELIMS FACTS और ये 2024 UPPCS और आरओ आरओ 2023 के लिए इम्पोर्टेंट है। हालाँकि आरओ आरओ में अब समय तो बहुत ज़्यादा नहीं बचा है, लेकिन UPPCS 2024 तक ये IPF कंप्लीट हो जाएँगे। और आप जानते भी हैं कि कुछ मुद्दे जो है हमने कहा था इसमें आरओ में यूज कर सकते हैं, तो वो यूज कर सकते हैं, जितना मिल गया उतना काफ़ी है। लेकिन 60 IPF हैं, समय लगेगा। तो हमने टारगेट जो रखा हुआ था वो UPPCS 2024 prelims का रखा हुआ था, ना कि आरओ आरओ। तो ऐसा मत बिल्कुल भी कमेंट करना या ऐसा मत बोलना कि आपने तो 60 IPF कराने के लिए बोले थे, इसमें आरओ आरओ भी था, UPPCS 2024 भी था। नहीं, हमने आरओ आरओ जो है वो बोला हुआ था कि इसमें कुछ पोर्शन कवर हो जाएँगे। हाँ, ये जरूर बोला था कि UPPCS 2024 के लिए और वहां तक हम चीजें कवर करा देंगे उससे पहले ही, तो वो आपको कंप्लीट मिल जाएगा। इसके लिए आप बिल्कुल भी निश्चिंत रहें। ये भी साइंस से संबंधित मुद्दा है और इसमें <clears throat> ये 19वां IPF है। इसमें कुछ बायोलॉजी के मुद्दे रहेंगे और कुछ रसायन विज्ञान के, केमिस्ट्री के मुद्दे रहेंगे। तो एक बार देखें इसको और बहुत तेजी के साथ में करेंगे क्योंकि अभी हमारे पास में चालीस इकतालीस IPF और भी बाकी हैं। तो ये भी साइंस से संबंधित है। संभवतः एक IPF जो है वो और साइंस से आएगा, जिसमें हम पूरा का पूरा फिजिक्स वाला पोर्शन कराएँगे। ठीक है, फिजिक्स वाला पोर्शन कराएँगे। चलिए देखें तो एक बार। <clears throat> लग रहा है हैंग कर रहा है। हम्म, अभी ठीक है, अब चलेगा। तो पहला फैक्ट देखें, जल में उपस्थित फ्लोराइड आयनों की 1.0 ppm मात्रा दंत क्षरण को रोकती है। कहा जाता है कि एक ppm मात्रा जो है वो दांतों के क्षरण को रोकती है, मतलब कमजोर करने से रोकती है। जबकि इसकी डेढ़ ppm मात्रा दांतों के कर्बूरित अर्थात पीलापन होने का कारण होती है तथा फ्लोराइड आयनों की अधिक सांद्रता जहरीली हो सकती है। उदाहरण के लिए जैसे सोडियम फ्लोराइड का चूहों के लिए जहर के रूप में उपयोग किया जाता है। तो अगर हम ज़्यादा मात्रा बढ़ा रहे हैं, अर्थात फ्लोराइड आयनों की मात्रा बढ़ा रहे हैं, तो एक तरह से आप देख पा रहे होंगे कि ये एक उल्टा काम करने लगता है। कम मात्रा दवाई का काम कर रही है और ज़्यादा मात्रा जहर का एक तरह से काम करने लगती है। तो जल में उपस्थित फ्लोराइड आयनों के बारे में ये थोड़ी सी जानकारी, ये थोड़ी सी जानकारी, ये एक बड़ा मुद्दा है। देखिए, सोडा जल एवं शीतल पेयों में CO2 की विलेयता बढ़ाने के लिए बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है। जैसे देखते हैं ना, कोका कोला की बोतल है, सोडा की बोतल है, जैसे आप खोलते हैं तो एकदम से उसमें भाप निकलने लगती है और आवाज़ भी आती है। ऐसा क्या होता है ना, कई बार होता है, सोडा की बोतल आपने जो उसमें मूंगा टाइप का ऊपर पुहा होता है उसको जैसे निकाला तो एकदम आवाज़, तो ये CO2 की विलेयता बढ़ाने के लिए बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है। ज्यादा दाब नहीं होगा तो क्या होगा, जो अंदर मटेरियल रखा वो खराब हो जाएगा, वो भी सी बात है। हाँ, गहरे समुद्र में श्वास लेते हुए गोताखोरों को अधिक दाब पर गैसों की अधिक घुलनशीलता का सामना करना पड़ सकता है और अधिक बाहरी दाब के कारण श्वास के साथ ली गई वायुमंडलीय गैसों की विलेयता रुधिर अर्थात ब्लड में अधिक हो जाती है। जब गोताखोर सतह की ओर आते हैं, बाहरी दाब धीरे-धीरे कम होने लगता है और इसके कारण घुली हुई गैसें बाहर निकलती हैं। इससे रुधिर अर्थात ब्लड में नाइट्रोजन के बुलबुले बन जाते हैं। ठीक है, तो किसकी वजह से नाइट्रोजन के बुलबुले बन रहे हैं, वायुमंडलीय गैसों की विलेयता रुधिर में अधिक कब हो रही है, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी। और यह कोशिकाओं में अवरोध उत्पन्न कर देता है और एक चिकित्सकीय अवस्था उत्पन्न कर देता है जिसे बैंड्स कहते हैं। क्या बोला जाता है? बैंड्स। और यह अत्यधिक पीड़ादायक एवं जानलेवा भी हो सकता है। तो ध्यान रखना, जब नाइट्रोजन के बुलबुले ज्यादा बनने लग जाएं या बनने लग जाएं रुधिर में, तो एक तरह से जानलेवा साबित होता है। ठीक है, जानलेवा। बैंड्स से तथा नाइट्रोजन की रुधिर में अधिक मात्रा के जहरीले प्रभाव से बचने के लिए क्या करते हैं गोताखोर? देखिए, गोताखोरों द्वारा श्वास लेने के लिए उपयोग किए जाने वाले टैंकों में हीलियम मिलाकर तनु की गई वायु को भरा जाता है। इसमें हीलियम की मात्रा ग्यारह दशमलव कुछ परसेंट, नाइट्रोजन छप्पन दशमलव कुछ परसेंट तथा बत्तीस परसेंट ऑक्सीजन होती है। तो अगर सोचो नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा कर दी जाए तो दिक्कत कर सकता है।
जानलेवा प्राणघातक हो सकता है। इसके लिए एक समान मात्रा जितनी प्रयोग करके बताई गई कि गोताखोरों को कितनी ऑक्सीजन, उसमें नाइट्रोजन कितना होना चाहिए और उसमें हीलियम कितना होना चाहिए, तो कुछ ऐसी बातें यहाँ पे बताई गई। तो ये आंकड़ा ध्यान रखना हो सकता है आपसे पीटी में पूछा जाए, ठीक है। आंकड़ा जो है ये ध्यान रखना हो सकता है आपसे पीटी में पूछा जाए। चलिए नेक्स्ट देखें, अधिक ऊंचाई वाली जगहों पर ऑक्सीजन की आंशिक दाब सतही स्थानों से कम होता है तथा इन जगहों पर रहने वाले लोगों एवं आरोहकों के रुधिर अर्थात ब्लड और ऊतकों में ऑक्सीजन की सांद्रता निम्न हो जाती है। अधिक ऊंचाई वालों में दिक्कत क्या होती है? इधर से ही सही रहेगा, थोड़ा बन नहीं रहा है उधर से। मैं सोच रहा था इंग्लिश वाले भी देख लें, ठीक है। तो ज़्यादा ऊंचाई वाले लोगों जो ऊंचाई पर रहते हैं, समस्या क्या होती है आप देख पा रहे होंगे कि उनके जो ब्लड है और ऊतक हैं, इसमें ऑक्सीजन की सांद्रता जो है वो कम हो जाती है, दिक्कत होने लगती है कई बार। हाँ, तो ये सांद्रता कम होने की वजह से, ऑक्सीजन की सांद्रता कम होने की वजह से दिक्कतें पैदा होती हैं और इसके कारण आरोहक कमजोर हो जाते हैं और स्पष्टतया सोच नहीं पाते हैं और इन लक्षणों को एनॉक्सिया कहा जाता है। क्या बोला गया है? एनॉक्सिया। तो जब भी एनॉक्सिया की नहीं, बीमारी टाइप की होती है। अच्छा, जो ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र में रहते हैं उनको आदत बाद में हो जाती है, बहुत ज़्यादा दिन तक रहना है अपने आप में घातक होता है भी। एनॉक्सिया नाम की बीमारी तो है ही, लेकिन प्राणघातक भी हो सकता है, प्राणघातक भी हो सकता है। क्यों? ऑक्सीजन की सांद्रता यहाँ पे निम्न हो जाती है जो ऊंचे जगहों पे लोग रहते हैं, ठीक है। तो इसी बात है, आप जानते हैं कि वायु का घनत्व जो है वो <clears throat> घनत्व जो है उसमें, जैसे ऑक्सीजन का जो घनत्व है वो हमेशा निम्न मिलता है, बहुत निम्न मिलता है, इस वजह सांस लेने में तकलीफ होती है। और ऊंचाई पे चढ़ने वाले जो पर्वतारोही होते हैं अपने साथ में सिलेंडर ले जाते हैं इस वजह से, ठीक है, ऑक्सीजन का सिलेंडर इस वजह, क्योंकि ऊपर जाएंगे तो ऑक्सीजन का घनत्व हमें वायु में, वायुमंडल में कम दिखाई पड़ता है। दिक्कत तो नहीं? एनॉक्सिया बीमारी किस वजह से हो सकती है, क्या प्रॉब्लम होती है, एनॉक्सिया क्या है? देखिए एक और फैक्ट, द्रव का, द्रव का ताप बढ़ने पर वाष्प जल, वाष्प दाब बढ़ता है और यह उस ताप पर उबलता है जिस पर उसका वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। तो कब उबाल आ रहा है? उबाल उस समय आ रहा है जिस पर उसका वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर, जितना वायुमंडलीय दाब उतना ही वाष्प दाब, हाँ तभी उबालता है, नहीं तो उबाल आएगा ही नहीं।
उदाहरण के लिए जैसे जल तीन सौ तिहत्तर दशमलव वन फाइव के अर्थात 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, क्योंकि इस ताप पर जल का वाष्प दाब 1.013 बार अर्थात एक वायुमंडल होता है। अर्थात आप ये कह सकते हैं कि वायुमंडलीय दाब और वाष्प दाब यहाँ पे बराबर दिखाई पड़ रहा है, अर्थात 100 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ा है और पानी उबलने लग गया है। तो ये पूछा गया है पानी जो है वो कितने सेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे या केल्विन में बात करें तो कितने केल्विन तो उबलता है, उसके बारे में उदाहरण दिया गया है। नेक्स्ट देखें एक और, देखिए अचार बनाने के लिए सांद्र लवणीय विलयन में रखा गया कच्चा आम ये परासरण के कारण जल का क्षरण कर देता है एवं संकुचित हो जाता है। परासरण, परासरण का इंग्लिश में देखेंगे यहाँ पे क्या नाम दिया गया है, कंसंट्रेशन, ऑस्मोसिस, ठीक है, ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस प्रक्रिया कैसी है? अब जल को, एक तो एक जल को क्या करता है, सुखाने का काम करता है, क्षरण का काम करता है, ठीक है, और कहा जाता है इसको संकुचित करता है। अच्छा, मुरझाए पुष्प ताजा जल में रखने पर पुनः ताजे हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि जल का क्षरण जो है वो कम हो जाता है, ऑब्वियस सी बात है। जल का क्षरण कम होगा तो क्या है, फिर से वो, हाँ, तो मुरझाए पुष्प ताजा जल में फिर से खिल जाते हैं। वातावरण में जल ह्रास के कारण लचीली हो जा हो चुकी गाजर जल में रखकर पुनः उसी अवस्था में, हाँ, तो ये भी क्या है, ये भी परासरण के कारण नहीं हो रहा है, इसकी वजह से जल का क्षरण कम हो रहा है या जल का ह्रास कम हो रहा है। तो आप कुछ भी रख दें, जैसे मूली है, अब गाजर है, आप पानी में रख दें जाके, तो दोबारा से क्या है, दोबारा से वैसे ही लगेगा जैसे हरी भरी भी ताजी सब्जी एकदम से। ओके, हाँ, परासरण के कारण जल इसकी कोशिकाओं के अंदर चला जाता है, जल का मृदा से पौधों की जड़ों में और फिर पौधों के ऊपरी हिस्से या ऊपर के हिस्से में पहुंचना आंशिक रूप से परासरण के कारण होता है। तो परासरण के कारण क्या-क्या चीजें हो रही हैं? परासरण के कारण यहाँ, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मुरझाए हुए फूल वो खिल उठते हैं, गाजर, मूली, ये तमाम सारे जो है अपनी उसी अवस्था में लगभग आ जाते हैं जैसे ताजे आप उखाड़ते हैं जाके खेत से या उनको निकालते हैं खेत से, ठीक है। तो परासरण के कारण, ऑस्मोसिस के कारण ये सारी चीजें हो रही हैं, ठीक है। और क्लियर हो गया ऑस्मोसिस के क्या-क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, आपसे पूछेगा तो आप बता पाएंगे, आप बता पाएंगे। चलिए।
किसी विलयन पर यदि परासरण दाब से अधिक दाब लगाया जाए तो परासरण की दिशा को परिवर्तित या रिवर्स परिवर्तित किया जा सकता है। अर्थात शुद्ध विलायक अब अर्धपारगम्य झिल्ली के माध्यम से विलयन में से पारगमन करता है। तो एक क्या निकल के आया यहाँ पे बात? बात निकल के आई कि भाई यदि विलयन पर बिल किसी विलयन पर यदि परावर परासरण दाब osmosis pressure osmosis pressure osmotic pressure ऐसा कहें ऑस्मोटिक प्रेशर हाँ परासरण दाब से अधिक दाब लगाया जाए तो परासरण के दिशा को परिवर्तित या रिवर्स किया जा सकता है। अच्छा, यह परिघटना प्रतिलोम परासरण कहलाती है। तो जो भी आप यहाँ पे घटना दे, वो वैसी बात है, रिवर्स करना क्या है, प्रतिलोम एक तरह से है, प्रतिलोम मतलब एक तरह से उल्टी अवस्था में ले जाना उसको। हाँ, तो यह जो परिघटना पूरी देख रहे हैं ये प्रतिलोम परासरण और व्यवहारिक रूप से बहुत उपयोगी है। प्रतिलोम परासरण का उपयोग कहाँ किया जाता है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो इसका उपयोग समुद्री जल के आ, विलवणीकरण में किया जाता है। हाँ, ध्यान रखेंगे, क्या बोलते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस। तो आप जानते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस, आरओ वाटर पर आप पीते हैं ना पानी, किस पे काम करता है, रिवर्स ऑस्मोसिस। हाँ, उसी को बोलते हैं क्या, आरओ वाटर प्लस यूवी से फ्री, फ्रेश वाटर, ऐसे तमाम सारे। तो जो भी आप <clears throat> कैंट आरओ वाला और वो तमाम सारे कौन कौन से आरओ आते हैं सर्टिफाइड लग रहे हैं तो आईएसओ नाइन जीरो जीरो वन अनुपात दो हज़ार पंद्रह वाला लें, दो हज़ार आठ वाला नहीं, इस समय अगर लेना ही है तो। तो रिवर्स ऑस्मोसिस प्रक्रिया के द्वारा समुद्र जल को साफ किया जाता है, अर्थात उसमें जो लवणता होती है उसको हटा के फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर ये सबसे ज़्यादा कहाँ मिलेगा हमें? सबसे ज़्यादा अरेबियन कंट्रीज में दिखाई पड़ता है, जहाँ पे पेट्रोल ज़्यादा है, पानी है ही नहीं। आप देखेंगे कतर, कतर में फ्रेश वाटर है नहीं, ठीक है। कहाँ से ले जाया जाता है पानी? सारा का सारा पानी जो है इधर दक्षिण पूर्व एशिया से, भारत से भेजा जाता है। जैसे मालदीव की बात करें, चर्चा में काफ़ी था तो मुझे भी जवान पे देखो आ ही गया है, वहाँ पे पीने का पानी नहीं है, भारत से भेजा गया, मदद करता है भारत, ठीक है। रिवर्स ऑस्मोसिस की प्रक्रिया के द्वारा, अच्छा प्रतिलोम परासरण की प्रक्रिया के द्वारा वहाँ पे आ, तमाम सारे उसके संयंत्र, आरओ संयंत्र लगाए गए हैं, जिसकी वजह से आ, वहाँ पे पानी, तो अरब कंट्रीज में जहाँ पे पानी की इतनी किल्लत है, रिवर्स ऑस्मोसिस अर्थात प्रतिलोम परासरण की प्रक्रिया के द्वारा पानी को साफ किया जाता है, खासकर समुद्री पानी को।
बहुत सारी धातुएं सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन, फ्लोरीन एवं अन्य बहुत सारे रसायन वैद्युत रसायन विधियों द्वारा बनाए जाते हैं। तो वैद्युत रसायन विधियों द्वारा क्या-क्या बनाया जा रहा है? बहुत सारी धातुएं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन, फ्लोरीन, ठीक है, तमाम सारे और भी रसायन। अच्छा, इनका उपयोग कहाँ किया जा सकता है या फिर आ, कहाँ इनका ये उपयोग में लाए जाते हैं? जैसे देखें, बैटरियां एवं ईंधन सेल रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। ध्यान रखना, पूछा जाएगा स्टेटमेंट, तो पहला स्टेटमेंट हम यहीं पे बना लेते हैं कि वैद्युत रसायन से या ये वैद्युत रासायनिक प्रक्रिया कैसे, ये क्या उपयोग में कैसे लाई जाती है। तो खासकर आप देखेंगे बैटरी और ईंधन सेल ये रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलते हैं। विद्युत ऊर्जा, टॉर्च जलने लगती है, बल्ब जलने लगता है, जैसे आप सेल डालते हैं, बैटरी में लगाते हैं, ये सब जलने लगते हैं। क्या करते हैं? परिवर्तित एवं विभिन्न उपकरणों एवं युक्तियों में व्यापक रूप से उपयोग लाया जाता है। और कौन सी युक्तियों? जैसे अभी हम डिजिटल बोर्ड पे पढ़ा रहे हैं तो क्या हो रहा है यहाँ पे? रासायनिक ऊर्जा किसमें बदल जा रही है? विद्युत ऊर्जा में बदल जा रही है। लाइट जल रही है, फैन चलने लग रहा है, हम पढ़ा रहे हैं, हम लाइव जा रहे हैं यहाँ से, सब क्या है? यही काम हो रहा है। ओके, वैद्युत रासायनिक अभिक्रियाएं ऊर्जा प्रगुण आ इफिशिएंट तथा अल्प प्रदूषक होती हैं। अल्प प्रदूषक मतलब प्रदूषण बहुत कम, जैसे हम बात बहुत तेज से करें, लाउड स्पीकर, स्पीकर बजाएं तो लाउड स्पीकर बजाएंगे तो ध्वनि प्रदूषण हो सकता है। लाइट हम हमेशा जलने दें, रात में भी लाइट चल रही, चमगादड़ों के लिए दिक्कत हो जाएगी। समझ पा रहे हैं, जो रात्रिचर प्राणी प्राणी होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए दिक्कत हो जाएगी। तो कहा जाता है प्रदूषण तो करते हैं लेकिन अल्प प्रदूषण करते हैं। हाँ, लेकिन ये इनका उपयोग बहुत व्यापक है, उपयोग बहुत व्यापक है। चलिए नेक्स्ट देखें, धातुओं तथा मिश्र धातुओं की चालकता बहुत अधिक होने के कारण इन्हें चालक कहा जाता है। धातु में सबसे ज्यादा चालकता किसकी होती है? जैसे चांदी की बात करें हम, एल्युमिनियम के बाद में चांदी, लोहा, इनकी चालकता बहुत ज्यादा होती है। कुछ अधातुएं जैसे कार्बनिक या कार्बन ब्लैक मतलब कार्बन कज्जल, ग्रेफाइट एवं कुछ कार्बनिक बहुलक भी इलेक्ट्रॉनिक चालक होते हैं।
ऐसा कहना कि केवल धातुएं ही या मिश्र धातुएं ही चालकता, इनकी चालकता अधिक होती है, इनका, इनको चालक कहा जाता है, ऐसा ठीक है, ज्यादा से ज्यादा ऐसा ही होता है, धातुएं और मिश्र धातुएं। लेकिन कुछ कार्बनिक बहुलक, कार्बन ब्लैक, ये कुछ अधातुएं भी जो इलेक्ट्रॉन, अधातुएं भी हैं जो इलेक्ट्रॉनिक चालक का काम करती हैं। तो धातुओं के अलावा अधातुएं भी इलेक्ट्रॉनिक चालक का काम करती हैं, कर सकती हैं। तो दोनों स्टेटमेंट आप ध्यान रखेंगे, दोनों स्टेटमेंट ध्यान रखेंगे। स्टेटमेंट दोनों पूछेगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अधातुएं कैसे काम करेंगे? हाँ, वो भी इलेक्ट्रॉनिक चालक का काम करती हैं। कांच, चीनी मिट्टी आदि जैसे पदार्थ जिनकी चालकता बहुत कम होती है, विद्युत रोधी कहलाते हैं। कांच, हाँ, उसमें आप जलता हुआ तार डालने, बिजली से लगाता हुआ, इस पर पकड़ लें, नहीं लगेगा, करंट ही नहीं लगेगा आपको, ठीक है। चीनी मिट्टी के बर्तन अगर बात करें, चीनी मिट्टी, तो इनके बर्तन या इनके पदार्थ बिल्कुल भी, कुछ पदार्थ जैसे सिलिकॉन है, डोपिस सिलिकॉन, गैलियम आर्सेनाइड, जिनकी चालकता चालकों एवं गैलियम, गैलियम, गैलियम आर्सेनाइड जिनकी चालकता चालकों एवं विद्युत रोधियों के मध्य होती है, अर्धचालक कहलाते हैं, ठीक है। तो सिलिकॉन क्या है, एक तरह से अर्धचालक है। जो चिप बनाई जाती, ज्यादा ट्रांजिस्टर चिप बनाई जाती है, वो कैसे होती है, अर्धचालक का काम करती हैं, सेमीकंडक्टर का काम यहाँ पे करती हैं, ठीक है। सेमीकंडक्टर कहीं लिख रहा होगा, हाँ, सेमीकंडक्टर का काम करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखें, ये एक बड़ा फैक्ट है और ये इंपॉर्टेंट भी है, देखें एक बार। संक्षारण में धातु ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देकर ऑक्सीकृत हो जाती है और उसका ऑक्साइड बन जाता है, ठीक है। हाँ, संक्षारण, इन कोरोजन की बात हो रही है, कोरोजन, हाँ, इन कोरोजन, कोरोजन में क्या बातें हो रही हैं, धातुएं ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देकर ऑक्सीकृत हो जाती हैं और उस, उनका और इसका ऑक्साइड बन जाता है। लोहे का संक्षारण की बात करें, लोहे के संक्षारण अर्थात कोरोजन ऑफ आयरन की बात करें, कहा जाता है इसमें समानता जंग लगना इसको बोला जाता है, जंग लगती है। तो लोहे का संक्षारण मतलब ऑक्सीकरण मतलब समझ रहे हो ना, एक तरह से वही बात है कि भाई आप किसी को खुले में कुछ धातु को ऐसे जैसे लोहा है उसको धातु को आप खुले में डाल दें तो देखेंगे उसमें जंग लग जाती है। तो लोहे में संक्षारण, इसमें चांदी में भी हो जाता है कई बार, चांदी में भी सं-, चांदी काली पड़ जाती है ना, हाँ, तो वो किसकी वजह से हो रही है? लोहा लाल पड़ जाता है, उसमें काई लग जाती है, जंग लग जाती है, ठीक है। अगर अगर देहाती भाषा में कहें तो उसमें जंग लग जाती है, उसमें जंग लग जाती है, ओके। हाँ, तो ये सब किसकी वजह से हो रहा है? ये सब जो है आ, कोरोशन की वजह से हो रहा है, कोरोजन की वजह से हो रहा है, अर्थात संक्षारण की वजह से हो रहा है। आपसे एग्जाम्पल पूछे बता देंगे आसानी से, हाँ बता सकते हैं। तो जंग लगना संक्षारण की वजह से हो रहा है, जल तथा वायु की उपस्थिति में होता है। संक्षारण का रसायन बहुत जटिल है, परंतु इसे मुख्यतः विद्युत रासायनिक परिघटना माना जाता है। लोहे में जंग लगना, चांदी का बदरंग होना, जैसे चांदी काली एक तरह से या नीली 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 पड़ जाना, नीली, कॉपर एवं पीतल पर हरे रंग का लेप संक्षारण के कुछ उदाहरण हैं। अब ये सारे के सारे एग्जाम्पल आपसे प्रीलिम्स में पूछे जाएंगे, इनको आप खास ध्यान रखेंगे। और भी चीजें जैसे यह भवनों, पुलों, जहाजों, धातुओं से बनी सभी वस्तुओं, विशेष रूप से विशेषकर लोहे की बनी वस्तुओं को अत्यधिक क्षति पहुंचाता है। लोहे के, आप जानते हैं आप स्टील का प्रयोग किया जाता है, स्टील का प्रयोग किया जाता है। मान लो कोई बिल्डिंग बनानी है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टील, मजबूत स्टील का प्रयोग किया, क्यों? जंग उसमें नहीं लगती है। संक्षारक निरोध की सबसे सरल विधि है धात्विक सतह को वायुमंडल के संपर्क में ना आने देना, ठीक है। हाँ, तो धात्विक सतह को अगर आप आ, वायुमंडल के संपर्क में वाष्पीकृत नहीं होने दे रहे हैं तो संक्षारण होगा ही नहीं, संक्षारण नहीं होगा तो काई भी नहीं लगेगी, जंग नहीं लगेगी, चांदी जो है बदरंग नहीं होगी, और इधर कॉपर जो है वो नीला हरा नहीं होगा। हाँ, तो ये सारी चीजें यहाँ पे। ये है सतह को पेंट या अन्य रसायनों, उदाहरण के रूप में बिस्फिनॉल में से लेपित करके किया जा सकता है। एक अन्य विधि है सतह को किसी ऐसी धातु जैसे जिंक, एसएन से आच्छादित करना जो अक्रिय हो जाए या वस्तु की रक्षा के लिए क्रिया में भाग ले। तो अगर जंग से बचाना है तो एक तो पहली विधि बताई गई है कि भैया इस पे वायुमंडल के संपर्क में नहीं आने दो, दूसरा पेंट मार दो, पेंट कर दो, अपने आप में संक्षारण होएगा ही नहीं, ठीक है। एक तरह से उस पर कोटिंग कर दी जाएगी, कोटिंग कर दी जाएगी तो क्या है, वो भी सी बात है, ऑक्सीकरण होगा ही नहीं।
ऑक्सीकरण नहीं होगा या वायुमंडल के संपर्क में नहीं होगा तो संक्षारण होगा ही नहीं, काई नहीं लगेगी, जंग नहीं लगेगी, ये जो कॉपर है वो नीला नहीं पड़ेगा, सॉरी हरा नहीं पड़ेगा ये, ठीक है। इसके अतिरिक्त एक वैद्युत रासायनिक विधि है, किसी अन्य ऐसी धातु जैसे इसमें Mg और Zn अर्थात मैग्नीशिया और जिंक आदि का आ, उत्सर्ग इलेक्ट्रोड उपलब्ध कराना जो आ, स्वयं संचालित होकर वस्तु को की रक्षा करता है। तो कुछ और भी विधि है। एक तो पहली विधि वायुमंडल संपर्क में नहीं आने देना है, फिर इसके बाद में पेंट कर दो भाई। एक और अन्य विधि है, किसी को किसी ऐसी धातु जैसे जिंक का उस पर लेप चढ़ा दो। फिर एक और विधि है वैद्युत इलेक्ट्रॉनिक वैद्युत रासायनिक विधि है, इसमें मैग्नीशिया और जिंक का लेप एक कोटिंग कर दो इसकी, या उस कोटिंग नहीं माफी चाहूंगा, उसमें मिला दो उसी धातु में, तो फिर क्या है वो ऑक्सीकरण होएगा नहीं, रिएक्शन उससे होएगा नहीं और वो चीज बच जाएगी। तो संक्षारण से काई लगना, जंग लगना, लोहे में चांदी का बदरंग होना, कॉपर पीतल हरा होना, हाँ हरे रंग का इस पे लेप चढ़ जाना, ये सब संक्षारण है। और इससे बचने के लिए भी कुछ विधियां बताई गई हैं। आप जिंक मिला सकते हैं, मैग्नीशियम मिला सकते हैं, सिलिकॉन मिला सकते हैं इसमें, ठीक है। इसकी वजह आप ऐसे बच सकते हैं, ठीक है, ऐसे बच सकते हैं संक्षारण से या जंग लगने। देखिए एक फैक्ट और इंपॉर्टेंट फैक्ट, घरेलू यातायात तथा व्यावसायिक क्षेत्रों में अनेक प्रकार के ईंधन के ज्वलन से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए विद्युत रासायनिक प्रक्रमों आदि में अति क्रियाशील धातुओं तथा धातुओं के निष्कर्षण कॉमा धातु संक्षारण रासायनिक यौगिकों जैसे क्लोरीन तथा कास्टिक सोडा के निर्माण में तथा शुष्क एवं गीली बैटरियों के चालन में आजकल हाइड्रोजन मितव्ययता, द्रव हाइड्रोजन का उपयोग ईंधन के रूप में तथा ओजोन छिद्र जैसे वातावरणीय विषयों में भी आ उपचयापचय अभिक्रियाएं दिखती हैं, ठीक है। तो ये तमाम सारी चीजें, ये तमाम सारी चीजें यहाँ पे धातुओं के संक्षारण में जो काई लगती है, रासायनिक के निर्माण में, शुष्क एवं गीली बैटरियों के चालन में आजकल हाइड्रोजन मितव्ययता, अर्थात ये आप कह सकते हैं हाइड्रोजन मितव्ययता तथा ओजोन छिद्र जैसे वातावरणीय अभिक्रियाओं में आ अपचयापचय अभिक्रियाएं दिखाई पड़ती हैं, तो इनका प्रयोग किया जाता है। ये सब जो आप प्रक्रम देख रहे हैं इन सब का इससे प्रयोग, अर्थात हाइड्रोजन मितव्ययता अगर प्रयोग कर लेंगे तो निश्चित तौर पर ये जो तमाम सारी घटनाएं हैं वो नहीं होंगी, ठीक है। जैसे मेन घटना काई लगना, संक्षारण की संक्षारण प्रक्रिया वो घटित नहीं होगी, ठीक है।
संक्षारण की प्रक्रिया नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट देखें, <clears throat> नेक्स्ट देखें, एक सेकेंड। हाँ, तो ये ग्यारहवां फैक्ट है, ग्यारहवां फैक्ट है। चलिए, किसी प्राकृतिक स्रोत से निष्कर्षण, एक्सट्रैक्शन अथवा प्रयोगशाला में संश्लेषण के पश्चात कार्बनिक यौगिक का शोधन, प्यूरिफिकेशन आवश्यक होता है। शोधन के लिए प्रयुक्त विभिन्न विधियों का चुनाव यौगिक की प्रकृति तथा उसमें उपस्थित अशुद्धियों के अनुसार किया जाता है। शोधन के लिए साधारणतः अग्रलिखित विधियां उपयोग की जाती, जैसे ऊर्ध्वपातन है, सब्लिमेशन है, इसके बाद में क्रिस्टलाइजेशन, आ, ये क्रिस्टलीकरण या क्रिस्टलन, आसवन की विधि, आसवन विधि, डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन, विभेदी निष्कर्षण, डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन तथा वर्ण लेखन, क्रोमेटोग्राफी, इसका प्रयोग। तो ये जो विधियाँ हैं ये शोधन के लिए साधारण कुछ विधियाँ, इनके बारे में ध्यान रखना। पाँच विधि बताई गई और पाँचों को ध्यान रखना। नेक्स्ट देखें, एलपीजी द्रवित पेट्रोलियम गैस का कॉमा सीएनजी संघनित प्राकृतिक गैस का और एलएनजी द्रवित प्राकृतिक गैस का संक्षिप्त रूप है। तो जो आप एलपीजी देखते हैं, एलपीजी लिक्विफाइड हाँ एलपीजी, ठीक है, गैस जो है हाँ प्रेशराइज्ड गैस, गैस जो है एलपीजी, द्रवित पेट्रोलियम गैस, सीएनजी, एलएनजी, ये सबका जो है एक तरह से प्राकृतिक गैस का संक्षिप्त रूप है। पेट्रोलियम जो भूपर्पटी के नीचे पाया जाता है कि प्रभावी आसवन द्वारा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से पेट्रोल, डीजल और केरोसिन प्राप्त किए जाते हैं। तो जो आप देखते हैं ना, उसका जब वो पेट्रोलियम निकाला जाता है तो वो शुद्धतम उसका रूप नहीं होता है। क्या किया जाता है, आसवन विधि द्वारा उसको पेट्रोल, डीजल और केरोसिन में अलग-अलग इसको कर लिया जाता है, या आप कह सकते हैं ये उसी पेट्रोलियम से पेट्रोल, डीजल और केरोसिन प्राप्त। कोल गैस।
कोल गैस कोल के भंजक आसवन से प्राप्त होती है। प्राप्तिक प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैसें तेल के कुएं खुदाई के दौरान ऊपरी स्तर में पाई जाती हैं। संपीड़न के पश्चात प्राप्त गैसों को संपीड़ित गैस कहा जाता है। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, अर्थात जो आप सीएनजी की बात कर रहे थे, ये सीएनजी की जो आप बात कर रहे थे, ठीक है। तो एलपीजी, ये सब एलपीजी के ही रूप है। एलपीजी का उपयोग घरेलू ईंधन के रूप में होता है, जो सबसे कम प्रदूषण वाली गैस है। प्रदूषण होता है लेकिन कम होता है, थोड़ा सा कम होता है। और ये सभी ईंधन हाइड्रोकार्बन कार्बन के मिश्रण होते हैं जो ऊर्जा के स्रोत हैं। हाइड्रोकार्बन का उपयोग पॉलीथीन, पॉलीप्रोपेन, पॉलीस्टीरीन आदि बहुलकों के निर्माण में किया जाता है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे इसका प्रयोग, तो हाइड्रोकार्बन का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, इन सब का ध्यान रखना। <clears throat> पॉलीथीन में, पॉलीप्रोपेन में, पॉलीस्टीरीन में। उच्च अणुभार वाले हाइड्रोकार्बनों का उपयोग पेंट के विलायक या पेंट में विलायक के रूप में और रंजक तथा औषधियों के निर्माण में प्रारंभिक पदार्थ के रूप में किया जाता है। तो उच्च अणुभार वाले हाइड्रोकार्बनों का उपयोग कहाँ किया जाता है, खासकर आप देखेंगे पेंट में। कहाँ पे किया जाता है? पेंट में। पेंट के निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए <clears throat> कुछ चीजें और भी डिस्कस कर लेते हैं फिर इसके बाद में। बहुलकों का उपयोग प्लास्टिक के थैले, निष्पीड़ित बोतल, रेफ्रिजरेटर, डिश, खिलौने, पाइप, रेडियो तथा टीवी कैबिनेट आदि के निर्माण में किया जाता है। पॉलीप्रोपेन का उपयोग दूध के कैरेट, कैरेट मतलब जिस पे दूध रखा जाता है, ठीक है, प्लास्टिक के जो बने होते हैं, प्लास्टिक की बाल्टियां तथा अन्य संचलित या मॉड्यूलेटेड वस्तुओं के उत्पादन में किया जाता है। तो पॉलीप्रोपीन का उपयोग कहाँ किया जाता है, ठीक है, पॉलीप्रोपीन का उपयोग कहाँ किया जाता है? हाइड्रोकार्बन का उपयोग पॉलीप्रोपीन को बनाने में, और पॉलीप्रोपीन का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ये सब के सब कैरेट प्लास्टिक के बाल्टियां और या प्लास्टिक के सामान बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट देखें, <clears throat> ये तो बाहर निकल रहा है, कल्टीवेशन अब दिख रहा है, वैसे चल जाएगा।
हम्म ठीक है, चल जाएगा। दिख रहा है, कटा हुआ है, मुझे लगा कि नहीं चलेगा। चलिए देखें एक बार। प्रमुख शब्दावलियां एवं संबंधित उत्पाद। एपीकल्चर व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन और फसलों में परागण परागण हेतु ये मधुमक्खी पालन किया जाता है, ध्यान रखना। तो एपीकल्चर का प्रयोग कहाँ पे? व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन। एवीकल्चर ये काफी इंपॉर्टेंट है, पूछेगा क्वेश्चन कैसे यहाँ पे, तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें, सूची दो से सुमेलित करने के लिए पूछेगा आपसे। तो सीधे सीधे क्वेश्चन जो है पूछेगा ऐसे करके कि सुमेलित करें, ठीक है, सुमेलित करने के लिए, मैचिंग करने के लिए आपसे क्वेश्चन पूछेगा, मैचिंग करने के लिए आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो देखें एक बार पढ़ें मैचिंग करने के लिए क्वेश्चन। एवीकल्चर पक्षी पालन, एक्वाकल्चर जलीय जंतुओं या जलीय जीवों, जंतुओं वनस्पतियों का संवर्धन, दोनों का संवर्धन ध्यान रखेंगे यहाँ पे, जलीय जीवों। एल्गा कल्चर ये एक्वाकल्चर का एक प्रकार है, अर्थात ये इसी का प्रकार है जलीय जीवों, जिसके अंतर्गत शैवालों की कृषि की जाती है। तो एल्गीज जानते हैं ना, हाँ एल्गीज वो क्या होता है, एल्गी, तो एल्गा लिखा गया है यहाँ पे, एल्गी शैवाल, तो कृषि, शैवालकों की कृषि। पिसीकल्चर मत्स्य या मछली पालन के लिए, यहाँ ध्यान रखना एक्वाकल्चर ये जलीय जीवों की बात हो रही है, जलीय जीवों में इसको मछली को अलग से ही यहाँ पे रखा गया, तो पिसीकल्चर। एग्रीकल्चर ये फसल संवर्धन, इसमें पशुपालन भी आता है और कृषि से संबंधित कुछ विज्ञान, ठीक है, एग्रीकल्चर। सेरीकल्चर ये कच्चे रेशम के उत्पादन हेतु रेशम कीट का पालन किया जाता है। और सिल्वीकल्चर वन संवर्धन के लिए है, स्पंजी कल्चर स्पंज संवर्धन के लिए, फ्लोरिकल्चर फूलों की खेती या पुष्प के लिए, और ओलेरीकल्चर ये सब्जियों की कृषि के लिए है, ध्यान रखेंगे। ओलेरीकल्चर जो है वो सब्जियों की कृषि के लिए है। कुछ और भी है यहाँ पे, एक साथ हमने दे दिए हैं जिससे परेशानी ना हो, सारे के सारे एक ही जगह है। अर्बोरिकल्चर ये देखो वृक्षों एवं झाड़ियों की कृषि की जाती, कब वृक्षों और झाड़ियों की कृषि की जाती है? हाँ भाई झाड़ियों की भी कृषि की जाती है, नाम ध्यान रखना उसका, अर्बोरिकल्चर। हॉर्टिकल्चर देखो फूलों फलों सब्जियों तथा मसालों की खेती। अब हॉर्टिकल्चर और यहाँ आप जो देख रहे थे।
सब्जियों की कृषि अलग है, फूलों की कृषि अलग रखा गया है। फ्लोरिकल्चर और ओलेरीकल्चर, ये फूलों की खेती और सब्जियों की खेती अलग अलग दिए गए हैं, लेकिन जब आप ब्रॉड वे में देखेंगे तो हॉर्टिकल्चर जो है ये फूलों, फलों और सब्जियों तथा मसालों की खेती के लिए। तो ब्रॉड वे में अगर पूछे आपसे हॉर्टिकल्चर तो कोई एक पूछ देगा, अगर उसमें मान लो कि कृषि से संबंधित, ऐसा माफी चाहूंगा, सब्जी से संबंधित या फूलों से संबंधित चीजें नहीं दे रहा है, मान लो उसने बोल दिया कि मसालों से संबंधित, ठीक है, या फलों से संबंधित, सब्जी नहीं दिया उसने, मान लो सब्जी नहीं दिया, तो क्या करेंगे आप? हाँ, तो ध्यान रखना इसको लगा देंगे। और वैसे अगर पूछ लिया हॉर्टिकल्चर के लिए फल, फूल, सब्जी, मसाले, तो आप हॉर्टिकल्चर लगाएंगे, नहीं तो ध्यान रखेंगे मैंने यहाँ पे बताया हुआ दो अलग अलग इसी की शाखाओं के तौर पर आप इसको ध्यान रखेंगे। जैसे फ्लोरिकल्चर तो आप सीधे पता हो गया, ये ये दे दिया है तो सीधे आप टिक करेंगे, हाँ भाई फूलों की खेती हो रही होगी। इधर ओलेरीकल्चर दे दिया तो सब्जियों की खेती हो रही है। लेकिन एक ब्रॉड वे में देखें तो हॉर्टिकल्चर, इसमें सब कुछ शामिल है। पोमोलॉजी, ये फलों की कृषि है। देखिए फिर से यहाँ पे हॉर्टिकल्चर ब्रॉड वे में हमें फलों की खेती के बारे में बताता है। पोमोकल्चर ये फलों की खेती, एग्रोनॉमी फसलों की खेती, वर्गीकल्चर ये कृषि उत्पादन में वृद्धि हेतु केचुआ, माफी चाहूंगा वर्मी कल्चर होगा, ये वर्गीकल्चर नहीं है, वर्मी कल्चर है, ठीक है, इंग्लिश में ठीक है, वर्मी कल्चर कृषि उत्पादन में वृद्धि हेतु केचुआ पालन, ये एक तरह से कहा जाता है प्राकृतिक खाद के रूप में एक काम करते हैं, ये जुताई ऐसे करते रहते हैं, अंदर अंदर नीचे जो है खोदते रहते हैं, नीचे खोदते रहते हैं और फिर इसके बाद में बीट करते हैं, तो उससे जो उर्वरता है मिट्टी की कृषि वो बढ़ती है। तो कृषि उत्पादन में वृद्धि हेतु केचुआ इसी वजह से पाले जाते हैं। ऑस्ट्रीकल्चर ये व्यापार हेतु सीपों में कृत्रिम प्रजनन, ये ओलीकल्चर जैतून, ओलिव जैतून का उत्पादन, संरक्षण तथा व्यापार। हेलीकल्चर घोंघे का संवर्धन, विटीकल्चर अंगूर उत्पादन, मेरीकल्चर मानव उपयोग हेतु समुद्री जीवों जीव जंतु वनस्पति का संवर्धन, ठीक है, ये इससे पहले भी हम देख चुके हैं अभी। मोरी कल्चर, मेरी और मोरी अलग अलग है। मोरी कल्चर सहतूत की खेती है। हाइड्रोपोनिक्स, एरोपोनिक्स और एरोकल्चर ये मृदा विहीन पादप संवर्धन है, मिट्टी का प्रयोग नहीं किया जाता है, बस लटका दिया जाता है ऐसे, तो ये ऐसे कुछ करके। तो हाइड्रोपोनिक्स जो कृषि होती है वो ऊपर लटका के उसमें आप देख पा रहे हैं ना, मृदा विहीन पानी भर दिया जाता है बोतलों में, इसके बाद में उसमें पौधे डाले जाते हैं और कुछ ऐसे पौधे होते हैं या उनको ऐसे मतलब उनका चेंज करके उनको या उनका क्रॉस करके बनाया जाता है जिससे वो केवल पौधों में पनपते हैं, मिट्टी की आवश्यकता ही नहीं होती है। ठीक है, बात समझ आ गई। तो ये हमने यहाँ पे प्रमुख शब्दावलियां एवं संबंधित उत्पादों के बारे में बात की, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाएगा आपसे। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट देखें, <clears throat> जीवाश्मों के आधार पर भूवैज्ञानिक काल आ जियोलॉजिकल टाइम को उप इकाइयों में वर्गीकृत किया गया है, पुनः उन्हें बड़ी इकाइयों में वर्गीकृत किया गया है। जैसे इसके अनुसार एक भूवैज्ञानिक काल माना जाता, भूवैज्ञानिक काल मान जियोलॉजिकल टाइम स्केल तैयार किया गया आ जिसमें सबसे छोटी इकाई काल अर्थात टाइम यूनिट एक काल एक एज होता है। ऐसे अनेक एज एक साथ मिलकर एक युग एपॉक्स बनाते हैं, जबकि अनेक युग मिलकर एक कल्प पीरियड का निर्माण करते हैं। ठीक है, और इसी तरह अनेक कल्प मिलकर महाकल्प बनाते हैं, अनेक महाकल्प मिलकर महायुग बनता है और यह सबसे बड़ी काल इकाई होती है। इस तरह अवरोही क्रम की बात करें तो महायुग, महाकल्प, कल्प, युग और काल। अगर यही अगर हम यहाँ पे <clears throat> आरोही क्रम की बात करें, अगर हम यही आरोही क्रम की बात करें तो आरोही क्रम में कैसे लिखेंगे? सबसे छोटी इकाई काल, ठीक है, फिर इसके बाद में युग, फिर इसके बाद में युग, और इसके बाद में कल्प, आप देख रहे हैं पीरियड, कल्प, और इसके बाद में, इसके बाद में महाकल्प। कहाँ लिख रहा है? महाकल्प होगा यहाँ पे, ध्यान रखना। ये तो अवरोही क्रम है, अगर आरोही क्रम में लिखना हो तो इसको महाकल्प, और इसके बाद में, इसके बाद में आएगा महायुग। ठीक है, महायुग। तो ये आरोही क्रम, काल, युग, कल्प, महाकल्प और महायुग, ये आरोही क्रम है, मतलब छोटे से बढ़ते हुए आगे बड़े की तरफ बढ़ रहे हैं, इधर बड़े से छोटे युग में। ठीक है, तो ऐसे प्रभाग हैं जिन्हें काल के भूवैज्ञानिक वर्गीकरण के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, युगों का सही कालक्रम सबसे पुराने से सबसे नए की बात करें तो यहाँ पे देखें पैलियोस पैलियोसिन, इयोसिन और ओलिगोसीन, मायोसिन, प्लायोसिन और प्लास्टोसिन। तो प्लास्टोसिन सबसे नया है, सबसे पुराना कौन सा है? पैलियोसिन, ठीक है, पैलियोसिन सबसे पुराना है। अभी पूछा जाने लायक सब क्रम में सजाने के लिए आपसे पूछेंगे क्वेश्चन, ये क्रम में सजाएं, ऐसे कुछ करके क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, तो ध्यान रखेंगे। ये आरोही क्रम में आरोही आरोही पूछ देगा आपसे, तो आप इसको आसानी से बता सकते हैं। नेक्स्ट देखें, और भी चीजें हैं। चार्ल्स डार्विन इंग्लैंड के जैव विकासविद थे, इन्होंने डार्विनवाद प्रस्तुत किया। डार्विनवाद को प्राकृतिक वर्णवाद, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन भी कहा जाता है। डार्विनवाद की विशेष व्याख्या इनकी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति, ये अठारह सौ उनसठ में छपी हुई थी। ध्यान रखना इनकी पुस्तक का नाम, इनकी पुस्तक का नाम पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग ध्यान रखेंगे। डार्विन का प्राकृतिक वर्णवाद, over production, struggle for existence and variance तथा सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, तीन, इन तीनों पर आधारित है, ठीक है। हाँ, तो जो प्राकृतिक वर्णवाद की बात करते हैं इन तीनों पर ये आधारित है, इन तीनों का नाम। तो प्राकृतिक वर्णवाद ध्यान रखना, इसमें कुछ भी अगर आपसे अलग कर देगा तो दिक्कत होएगी। तो तीनों का नाम over production, struggle for existence and variance तथा एक और है तीसरा ध्यान रखना, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, इन तीनों पर आधारित है इनका वर्णवाद, प्राकृतिक वर्णवाद कहिए, ठीक है। थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन किसने दिया हुआ है, इनकी पुस्तक का नाम ध्यान रखना, ठीक है। ये सारी बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। सितारा मछली, सितारे नुमा एकाइडोमर्स डोम नोडर्म, माफी चाहूंगा, इकाइनोडर्म श्रेणी का एक जंतु है सितारे नुमा, सितारा मछली नहीं, आप जानते हैं स्टार फिश जिसको बोलते हैं, स्टार फिश। चलिए, जेली फिश ये ऑरेलिया को कहते हैं, जो कि संघ सी लेंट्रेड, इधर इंग्लिश ठीक रहता है, इसको इंग्लिश ठीक रहता है, सीलेंट्रेट्स का एक जंतु है। इसके बाद में एक और है हैगफिश साइक्लोस्टोमेटा समूह का जंतु है, इसमें जबड़ों का अभाव होता है, यह भी एक वास्तविक मछली नहीं है, ध्यान रखेंगे। ये क्या है, एक वास्तविक मछली नहीं है हैगफिश। समुद्री घोड़ा या अश्वमीन हिप्पोकैम्पस को कहते हैं, जो कि एक वास्तविक आस्थिल मीन अर्थात बोनी फिश होती है, ठीक है, ये बोनी फिश है। तो हैगफिश जिसका नाम रखा गया है फिश, ये मछली नहीं है। जिसका नाम घोड़ा रखा गया है वो मछली है, एटलीस्ट है तो मछली। नाम क्या है? समुद्री घोड़ा। और है क्या ये? बोनी फिश एक तरह से, आइस्थिल मीन है, ठीक है। जिसका नाम फिश रखा गया वो मछली नहीं है, वास्तविक मछली है ही नहीं। तो इनके नाम ध्यान रख, तो हैग फिश मछली वास्तविक मछली नहीं है, समुद्री घोड़ा एक तरह से बोनी फिश है, आइस्थिल मीन है। बाकी और भी चीजें आप लोग ध्यान रखेंगे। स्पर्म व्हेल, ये विशालतम दांत वाली व्हेल है, ध्यान रखना। सबसे बड़े बड़े दांत इसके होते हैं। कहा जाता है कि पूर्ण वयस्क नर स्पर्म व्हेल, व्हेल 50 से 55 फीट लंबी और 30 से, मैं माफी चाहूंगा, पैंतीस से 45 टन वजनी होती है। हाँ, इकिडना एवं प्लेटिपस एकमात्र अंडे देने वाली स्तनपायी जीव है। हाँ, ये स्तनपायी जीव है। ओके, चमगादड़ आकाश में उड़ने वाला एक स्तनधारी प्राणी है, यह पक्षी वर्ग में नहीं आता है, ध्यान रखेंगे। क्या है? एक स्तनधारी, ये पूर्ण रूप से निशाचर प्राणी है, एकमात्र ऐसा स्तनधारी जो उड़ सकता है, लेकिन पक्षी वर्ग में नहीं है। इसके अग्रबाहु पंख में परिवर्तित हो गए हैं। अग्रबाहु मतलब आगे की जो भुजाएं हैं वो पंखों में परिवर्तित हो गए हैं, जो देखने में झिल्ली के समान लगते हैं। त्वचा की यह झिल्ली गर्दन से लेकर हाथ की अंगुलियों तथा शरीर के पार्श्व भाग से होती हुई पूंछ तक चली जाती है एवं पंख का निर्माण करती है, एवं पंख का निर्माण करती है, ठीक है, पंख का निर्माण करती है। ओके, चलिए तो चमगादड़ के बारे में। मेढक, उभयचर, सांप तथा छिपकली, ये तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय इनके पास में होता है। मेंढक, सांप और छिपकलियों। मछली में दो प्रकोष्ठ का हृदय, जबकि बंदर में और मगरमच्छ में चार प्रकार, ये हृदय जो है वो चार प्रकोष्ठ का होता है, ठीक है, चार प्रकोष्ठ का यहाँ पे हृदय, फोर चेम्बर दिखाई पड़ते हैं। तो तीन चेम्बर वाले जो जीव हैं उनके बारे में जानकारी, जो दो प्रकोष्ठ वाले हृदय रखते हैं अर्थात इसमें मछली दिखाई पड़ रही है, और चार प्रकोष्ठ, तो चार प्रकोष्ठ हमें दो, जैसे बंदर और मगरमच्छ या मगर, ये चार प्रकोष्ठ वाले। नेक्स्ट देखें, बेंजोइक अम्ल एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक अम्ल है और यह हल्के रंगहीन चमकदार क्रिस्टलीय चूर्ण के रूप में प्राप्त है। इसका सूत्र ध्यान रखना। हाँ, हालांकि पूछा नहीं गया है लेकिन हो सकता है पूछे। C six H five C O O H C O O H. हाँ, इसके लवणों यथा सोडियम बेंजोइट का खाद्य परिरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखना, बेंजोइक अम्ल खाद्य परिरक्षक, जैसे चिप्स आप देखते होंगे ना, या और भी कुछ चीज है तो रखने के लिए क्या, बेंजोइक अम्ल, ये खाद्य परिरक्षक। नाइट्रोजन गैस ऑक्सीजन की अपेक्षा कम क्रियाशील होती है, जो ऑक्सीजन की प्रक्रिया को रोकती है और जिससे जीवाणु व दूसरे कीटाणु नहीं बनते हैं। इसीलिए कहा जाता है आलू के चिप्स प्लास्टिक के थैले में नाइट्रोजन वातावरण में संकुलित किए जाते हैं। ठीक है, हाँ ध्यान रखना। तो जब भी आप चिप्स खाते नहीं तो उसमें जो गैस भरी रहती है, खुला हुआ एकदम से रहता है, तो ध्यान रखना जिसमें जिस आ, जिसमें जिस चिप्स में अगर वो जो आप लेने जा रहे हैं पैकेट, वो अगर फूली नहीं है तो उसको मत लेना, क्योंकि वो खराब हो चुका होगा। क्यों? उसमें वो जो नाइट्रोजन है जो कि ये खाद्य परिरक्षक का एक तरह से यूज प्रयोग किया जाता है, वो निकल गई है और निश्चित तौर पर आप उसको खराब चिप्स खा रहे होंगे उस समय। भले कितना भी आ, वो बोले उधर दुकानदार की नहीं नहीं अरे ये तो अभी जस्ट हुआ है, अरे ले जाओ बड़ बढ़िया है, नहीं लेना उसको। ठीक है, हाँ, क्योंकि काफी दिन तक अगर गैस निकल गई नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन एक तरह से आलू के चिप्स की थैली में हमें दिखाई पड़ता है। चलिए, मोनोसोडियम ग्लूटामेट ग्लूट ग्लूटामिक अम्ल का सोडियम लवण है और ये प्राकृतिक रूप से अनेक खाद्य पदार्थों जैसे टमाटर, पनीर आदि में पाया जाता है। भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट का उपयोग स्वाद बढ़ाने एवं उसे सुरक्षित रखने हेतु किया जाता है। मोनोसोडियम ग्लूटामेट यही एक पदार्थ था जिसकी वजह से आप जानते हैं कि मैगी जो है, मैगी मैगी के कई सारे पैकेट जो है वो फेंकवा दिए गए थे नेस्ले द्वारा। नेस्ले इंडिया ने बर्बाद कर दिया था पूरी तरह से। उसमें मोनोसोडियम ग्लूटामेट की मात्रा ज़्यादा थी उसके मसाले में, और किसी इंस्पेक्टर ने, कोई था यूपी का शायद घटना थी, किसी इंस्पेक्टर ने गया, उसने देखा अच्छा हो सकता है <laughs> कुछ नहीं दिया उसने, कुछ दिया नहीं हो तो हो सकता है कि गया हो, चलो देख ही लेते हैं तुम्हें, गया उसके मसाले की लैब में जांच करवा दी। फूड इंस्पेक्टर था कोई, बोला इसमें मोनोसोडियम ग्लूटामेट ज़्यादा है और ये एक तरह से हानिकारक है।
हानिकारक इन सेंस की काफ़ी दिक्कत करता है, कैंसर कारण बन सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है, ब्लड गाढ़ा कर सकता है, ऐसा तमाम सारी बातें उसने कही। और देखे, देखते ही देखते आप देखेंगे नेस्ले ने करोड़ों की तादाद में पैकेट फेंकवा दिए गए थे, इतना भारी चपत लगी हुई थी। तो मोनोसोडियम ग्लूटामेट जो है ये ग्लूटा ग्लूटामेट का उपयोग स्वाद बढ़ाने के लिए उसे सुरक्षित, तो इसी वजह से नहीं आप देखते होंगे कि उसमें आजकल <clears throat> अब उसमें कहा गया कि फिर से उसको बनाया गया, मैगी दोबारा वापस आई, उसमें स्वाद कम है, ऐसा है कि नहीं नहीं पता है, लेकिन कहा जाता है मोनोसोडियम ग्लूटामेट का उसमें कुछ मात्रा कम की गई। फसल कटाई के बाद भी फल श्वसन करते हैं और ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। श्वसन की दर जितनी अधिक होगी, फलों के पकने एवं उनके क्षय होने की दर उतनी ही अधिक होगी। शीत प्रकोष्ठ में कम ऑक्सीजन एवं कम श्वसन दर वाली परिस्थितियों में फलों को अधिक समय तक संरक्षित किया जा सकता है। तो ध्यान रखना, शीत प्रकोष्ठ में आप जानते हैं इसी वजह से वहां पे आ, ऑक्सीजन दर को तो आप जो नहीं देखते हैं आलू जो है वो आ, उसमें रखा जाता है जाके मिल में, आलू मिल में जो नहीं उसमें आ, आ, मिल में जो रखा जाता है तो वहाँ पे जो उनकी श्वसन दर है उसको कम किया जाता है कि किसी तरह से ये श्वसन दर जो है कम हो जाए। और खासकर ठंडे प्रदेशों में ज़्यादा दिखाई पड़ती है, इसी वजह से उनको कोल्ड स्टोरेज कहा जाता है। ठीक है, कोल्ड स्टोरेज कहा जाता है, श्वसन दर वहाँ पे कम होती है। लौंग के तेल का, क्लोव्स ऑयल का प्रमुख घटक यूजेनॉल होता है और यह एक प्राकृतिक दर्द निवारक तथा आ, एंटीसेप्टिक्स भी है। इसका उपयोग दांतों के दर्द को दूर करने में बखूबी रूप से किया जाता है। लौंग के तेल का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन, साबुन तथा टूथपेस्ट निर्माण में भी किया जाता है। मेडागास्कर इंडोनेशिया मुख्य लौंग तेल उत्पादक देश है, ध्यान रखेंगे, पूछा जाने लायक यहाँ पे। ठीक है, ऐसे कुछ IPF आपसे पूछे जाएंगे। <clears throat> आप लोग ऐसा तो नहीं सोच रहे हैं कि दो तीन चार दिन गैप हो गया, IPF नहीं आई हुई तो IPF नहीं, IPF आएगी, परेशान नहीं हो। दो तीन दिन बाद, एक दो दिन बाद IPF आएगी, अभी समय है हमारे पास में। और कुल चालीस से इकतालीस IPF बची हुई है, अगर डेली दो भी करा दिए तब भी जल्दी फिनिश हो जाएगी। सत्रह तारीख को पेपर है, अभी समय है, सत्रह तारीख को पेपर है, अभी लगभग एक महीने से ऊपर है समय, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखें, कट रहा है क्या? एक सेकेंड रुकें तो। अभी ठीक है, चलिए अभी ठीक है।
हाँ, इसको देखें, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम पौधों के दीर्घ पोषक तत्व। नाइट्रोजन तो दीस, ये हम पहले बात कर चुके हैं शायद इस पे, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, हाँ ये मुख्य पोषक तत्व होते हैं, बाकी गौण पोषक तत्व या सेकेंडरी। और इसके बाद में हमने माइक्रो की बात की हुई थी, ठीक है, माइक्रो की भी बात की हुई थी। चलिए, तो इसमें तीन मुख्यतः, क्या नाइट्रोजन की कमी से पत्तियां पीली पड़ जाती हैं तथा पौधों की वृद्धि एवं विकास रुक जाता है, स्टेटमेंट पूछेगा आपसे। पौधे फास्फोरस को प्रायः फास्फेट आयन के रूप में ग्रहण करते हैं और यह जड़ों के विकास के लिए आवश्यक है। तो नाइट्रोजन की वजह से अगर नाइट्रोजन की कमी है तो पत्तियां पीली पड़ जाएंगी, पौधों का वृद्धि विकास रुक जाएगा। अगर फास्फोरस की कमी पड़ जाएगी तो जड़ों का विकास नहीं हो पाएगा, पौधा सूख जाएगा। पोटेशियम के स्टोमेटा के खुलने एवं बंद होने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। एक बहुत बड़ा और मेन तत्व है पौधों के लिए। बोरान पौधों का एक सूक्ष्म पोषक तत्व है और इसकी कमी से चुकंदर में हॉट रॉट तथा सेब में आंतरिक कॉर्क, इंटरनल कॉर्क नामक रोग होते हैं। तो बोरान की कमी प्रॉब्लम कर रहा है, कौन कौन से? Hot rate, hot rot, hot rate नहीं, हॉट रॉट चुकंदर में एक तरह से रोग, और दूसरा सेब में आंतरिक कॉर्क। इसकी कमी से लिग्यूमिनोसी कुल के पौधों के, सही है, हाँ, लिग्यूमिनोसी कुल के पौधों की जड़ों में गुटिकाएं, रूट नोडल्स नहीं बनती हैं। अर्थात बोरान की वजह से अगर बोरान की कमी है तो कुछ ऐसे कुल के पौधे हैं जिनमें, जिन पौधों की जड़ों में गुटिकाएं अर्थात रूट नूडल्स नहीं बन पाते हैं, दिक्कत कर जाएगा, सूख जाएगा पौधा। ऐसा पाया गया है कि बोरान कई रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने में सहायक होता है। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम और बोरान, इनकी कमी से पौधों पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। प्रोथिलिन एक प्रकार का पायरेथ्राइड कीटनाशक है जो सामान्यतः मच्छर विकर्षक के रूप में प्रयुक्त होता है। ध्यान रखेंगे, बीटी में आपसे पूछा जाएगा मच्छर विकर्षक रूप, मच्छर विकर्षक पदार्थ कौन सा है, ठीक है, कीटनाशक। तो पायरेथ्राइड कीटनाशक है ये, हाँ, ये प्रालिथिन का एक एक तरह से प्रकार है। पायरेथ्राइड स्तनधारियों अर्थात कशेरुकों की तुलना में कीटों के लिए बाईस सौ पचास गुना अधिक विषाक्त होता है। इसी वजह से स्तनधारी तो झेल जाते हैं, लेकिन कीट बेचारे क्या है, वो खत्म हो जाते हैं। हाँ, तो इसी वजह से इसका प्रयोग किया जाता है। लेमन घास से सिट्रोनेला नामक तेल निकाला जाता है और इस तेल का उपयोग मच्छर प्रतिकर्षी के रूप में स्प्रे, लोशन या सिर्फ तेल के रूप में किया जाता है। तो आप जानते नहीं, वो लेमन घास होती जो आप देखते हैं आजकल ओडोमास जो है, ओडोमास, ओडोमास तो तेल भी उसका आ रहा है। एक और तेल आता है, उसको लगाने से बहुत गंध देता है एकदम से, तो उसमें वही लेमन घास होती है, उसका लेमन घास से सिट्रोनेला तेल जो निकाला जाता है वो बहुत गंध देता है और बुरी तरह से, अगर कहा जाता है कि सिर में आसपास इधर नहीं लगाना चाहिए बहुत ज़्यादा, थोड़ा बहुत लगा सकते हो एक दो बूंद, ज़्यादा मैं देखा था तो सिर दर्द करता है उससे, हाँ तो दिक्कत है। क्लाउड सीडिंग मौसम में बदलाव लाने की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बादलों से इच्छा अनुसार वर्षा कराई जाती है। क्लाउड सीडिंग कर दी नहीं, हाँ। आमतौर पर क्लाउड सीडिंग प्रक्रिया में सिल्वर आयोडाइड और शुष्क बर्फ जैसे यौगिक प्रयोग किए जाते हैं और इन यौगिकों का आ, हवाई जहाज के जरिए बादलों पर छिड़काव। इसके अतिरिक्त पृथ्वी से जनरेटरों या एंटी एयरक्राफ्ट बंदूकों से भी आ, इन्हें बादलों पर छोड़ा जाता है। और सिल्वर आयोडाइड क्रिस्टल की संरचना प्राकृतिक बर्फ जैसी होती है। तो सिल्वर आयोडाइड, क्लाउड सीडिंग और शुष्क बर्फ की तरह एक तरह से, ठीक है। क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे स्टेटमेंट के तौर पर, या फिर सीधे पूछ देगा क्लाउड सीडिंग प्रक्रिया क्या है और ये किसके लिए काम आती है, कैसे काम करती है, तो उसके बारे में जानकारी, उसके बारे में जानकारी, ठीक है, इसके बारे में जानकारी। चलिए एक दो और फैक्ट हैं, इसके बाद फिनिश करते हैं। कॉपर सल्फेट को नीला थोथा, ब्लू वर्टियोल ये इसको कहा जाता है और इसका उपयोग जो है वो कवकनाशी, शैवालनाशी आदि के रूप में किया जाता है। तो कॉपर सल्फेट कवकनाशी के रूप में उपयोग। इओसिन का उपयोग लाल स्याही के रूप में किया जाता है। सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड तथा शुष्क बर्फ या ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग कृत्रिम वर्षा, अभी हमने जस्ट देखा हुआ था, आर्टिफिशियल रेन या मेघ बीजन क्लाउड सीडिंग में किया जाता है। तो सिल्वर आयोडाइड हो या पोटेशियम आयोडाइड या शुष्क बर्फ या ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, इन सब का प्रयोग कृत्रिम वर्षा, क्लाउड सीडिंग, हाँ क्लाउड सीडिंग के लिए किया जाता है मेघ बीजन। जिंक सल्फाइड का प्रयोग मुख्यतः कृतकनाशी के रूप में होता है, हाँ रोडेंटिसाइड के लिए किया जाता है, अर्थात कृतकनाशी के लिए किया जाता है, रोडेंटिसाइड के लिए किया जाता है। नेक्स्ट देखें।
दिया सलाई माचिस बनाने में लाल फास्फोरस और फास्फोरस ट्राइसल्फाइड P2S3 का उपयोग किया जाता है। दिया सलाई माचिस बनाने में ध्यान रखना, लाल फास्फोरस, हाँ रेड फास्फोरस और फास्फोरस ट्राइसल्फाइड, फास्फोरस ट्राइसल्फाइड। निरापद दिया सलाइयां सेफ्टी माचिसेस बनाने में चीड़ की लकड़ी की सलाइयों से सिरे पर potassium cholate, red lead, red lead मतलब लाल सीसा और एंटीमनी सल्फाइड और गोंद का मिश्रण लगाया जाता है। तो माचिस की तीलियां जो होती हैं उसमें ये, और जो रगड़ने वाला हिस्सा होता है माचिस के जो पन्ने पे होता है, रगड़ने वाली सतह अर्थात डिब्बे पर लाल फास्फोरस, एंटीमनी सल्फाइड, कांच का चूर्ण और गोंद का मिश्रण लगाया जाता है। ठीक है, गोंद का मिश्रण लगाया जाता है। तो इसमें बाकी सारी तो चीज ठीक है, लाल फास्फोरस यहाँ पे लगाया जा रहा है, लेकिन लाल फास्फोरस यहाँ पे लगाया नहीं जा रहा है। यहाँ पे एंटीमनी सल्फाइड लगाया जा रहा है, हाँ यहाँ पे लगाया जा रहा है। कांच का चूर्ण जो है वो डब्बी पे लगाया जा रहा है और गोंद भी लगाया जा रहा है। इधर भी गोंद का मिश्रण आप देख रहे हैं लगाया जा रहा है। ठीक है, तो ये इससे जलावन या जलती है। ठीक है, तो दिया सलाई माचिस में क्या क्या प्रयोग किया जाता है। एक सेकेंड लास्ट फैक्ट, क्षारीय मृदाओं में विनिमय योग्य सोडियम की मात्रा अधिक होती है, जिससे पौधों की वृद्धि में बाधा पहुंचती है। तो क्षारीय मृदाएं अधिकता पौधों की वृद्धि में नुकसानदेह या पौधों को जो वृद्धि होती है उसमें रुकावट। विनिमय योग्य सोडियम प्रतिशत में जैसे जैसे वृद्धि होती है वैसे वैसे मृदा के जल संचयन तथा जल चालकता में अभाव होता है। भूमि की अधिकता या अधिक क्षारीयता के कारण घुला हुआ जैविक पदार्थ मृदा के कणों की सतह पर जमा हो जाता है और उसका रंग काला हो जाता है, उसका रंग काला हो जाता है। इस प्रकार की भूमियों के सुधार के लिए कैल्शियम सल्फेट या जिप्सम जैसे सुधारक की आवश्यकता होती है। तो ये इसके लिए जो ऊसर मृदाएं होती हैं उनके लिए कैल्शियम सल्फेट या जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। आ, कहाँ आपको दिखाई पड़ेगा? जो ऊसरी मृदा होती है वहां पे बड़े पैमाने पर हमें जिप्सम का प्रयोग और ये सब सुधारक, तो भूमि सुधार के लिए कैल्शियम और जिप्सम। आज का अंतिम फैक्ट, शुष्क सेल एक विद्युत रासायनिक सेल है जो कम बिजली से चल सकने वाली पोर्टेबल विद्युत युक्तियों जैसे टॉर्च, कैलकुलेटर आदि में प्रयोग होते हैं। तो शुष्क सेल, छोटे सेल लगाए जाते हैं, कैसे होते हैं? बिल्कुल सूखे होते हैं। अच्छा, इसमें जैसे मैं ये घड़ी।
इस घड़ी में इसमें शुष्क सेल पड़ा होगा, चल रहा है, टॉर्च में भी, ठीक है। जैसे जो मैं ये माइक लगाया हूं इसमें भी शुष्क सेल लगे होते हैं, हाँ, तो ये कैसे हैं, शुष्क सेल हैं। अच्छा, इसमें किसी द्रव का उपयोग नहीं किया जाता है, जिसके कारण इसे शुष्क सेल कहा जाता है। सामान्यतः प्रयोग में आने वाला शुष्क सेल वस्तुतः एक जिंक कार्बन बैटरी है, जिसे शुष्क लिकलांसे लिकलांसे सेल भी कहा जाता है। इसमें अमोनिया क्लोराइड विद्युत अपघट्य के रूप में प्रयुक्त होता है। कुछ आधुनिक उच्च ऊर्जा की बैटरियों में अमोनिया क्लोराइड के स्थान पर जिंक क्लोराइड का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो अमोनिया क्लोराइड विद्युत अपघात के रूप में प्रयुक्त होता है, लेकिन कुछ आधुनिक उच्च ऊर्जा की बैटरियों बैटरियों में अमोनिया क्लोराइड या अमोनियम क्लोराइड के स्थान पर जिंक क्लोराइड का, तो वो ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा पावरफुल है। तो हमने 30 फैक्ट यहाँ पे किए हुए हैं। पीडीएफ आपको यहाँ से प्रोवाइड कराई जाएगी, हालांकि मैंने बोल रखा हुआ है मैनेजमेंट को, वो प्रोवाइड करा देंगे आपको। <clears throat> एक जो है IPF मैं अभी आप दूंगा आपको, तो वो पूरी तरह से आ, ये फिजिक फिजिक्स से संबंधित रहेगा, उसमें जितने भी इश्यूज रहेंगे सारे के सारे वो फिजिक्स से। तो अभी हमने देखा इसमें बायोलॉजी देखी, केमिस्ट्री देखी, अब एक IPF आपको फिजिक्स से ओवरऑल देखने को मिलेगा और उसकी पीडीएफ आपको संभवतः तुरंत मिलनी चाहिए, ठीक है। चलिए <clears throat> तो ये हो गया है। आ, कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप testseries के लिए इस नंबरों पर फ़ोन कर सकते हैं। बड़े पैमाने पर MakeIAS आप जानते हैं testseries के लिए जाना जाता है, ठीक है। चलिए, तो thanks all of you, bye bye, take care. अभी क्लास आगे कल हम लोग बीसवां IPF करेंगे, ठीक है, और बीसवें IPF में हम कुछ मुद्दे वो साइंस और फिजिक्स से देखेंगे, ठीक, मिलते हैं।